उत्तर प्रदेश के बाहुबली और माफिया-डॉन अतीक अहमद और उसके भाई अशरफ अहमद की हत्या को भले ही एक महीना बीत गया हो, लेकिन आज भी उनके नाम पर रंगदारी मांगी जा रही है। बता दें, मामला प्रयागराज के चकिया का है, जहां अतीक अहमद के गुर्गों द्वारा एक हिंदू परिवार को धमकाने का मामला सामने आया है। ये पीड़ित परिवार अतीक के गुर्गों की धमकी से डरा हुआ है। बता दें कि अतीक अहमद भी चकिया इलाके में ही रहता था। आलम यह है कि परिवार के लोग पिछले चार दिनों से अपने घर से बाहर नहीं निकले हैं। हालांकि चकिया के रहने वाले पीड़ित हिंदू परिवार ने धूमनगंज थाने में लिखित शिकायत दर्ज करने के लिए पत्र दिया है। परिवार ने सीएम योगी आदित्यनाथ से परिवार की सुरक्षा और न्याय की गुहार लगाई है। वहीं आपको बता दें कि प्रयागराज चकिया इलाका मुस्लिम बहुल आबादी वाला क्षेत्र है, जहां पीड़ित परिवार रहता है। इसी इलाके में राकेश कुमार वैश्य उन्नीस से पूरे परिवार के साथ रहते हैं। इनका मकान चकिया इलाके के रोड पर है, जिसकी कीमत करीब 80 लाख रुपए से एक करोड़ रुपए के बीच है। अतीक अहमद के गुर्गों की नज़र इस मकान पर है। पीड़िता आशा देवी का आरोप है कि अतीक अहमद के गुर्गे 18 मई की रात 8 बजे जबरन उनके घर में घुस आए। अतीक के गुर्गों ने 15 लाख रुपए की रंगदारी मांगी और रंगदारी नहीं देने पर मकान अपने नाम करने की धमकी दे दी। यही नहीं, पीड़ित आशा देवी का आरोप है कि अतीक अहमद के गुर्गों ने पति राकेश कुमार वैश्य और बेटे श्याम जी वैश्य को पिस्टल सटाकर धमकाया और जान से मारने की धमकी दी। इस दौरान उसके पति राकेश कुमार वैश्य को जमीन पर बैठाकर डराया गया। अतीक के गुर्गों ने परिवार के साथ मारपीट भी की। हालांकि इस दौरान परिवार के एक सदस्य ने चोरी से घर में जबरन सोफे पर बैठे अतीक के गुर्गों का वीडियो भी बना लिया। पीड़िता आशा देवी ने धूमनगंज थाने में अतीक के गुर्गे मोहम्मद नबी, मोहम्मद इकराम और मोहम्मद इस्लाम के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराने के लिए शिकायत दी है। इस मामले में पीड़ित परिवार पुलिस कमिश्नर से भी मिला है। अब देखने वाली बात यह होगी कि इसमें कब और कितनी जल्दी कार्रवाई होती है। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए inkhabar के साथ।